अवैध कॉलोनी के खिलाफ चल रहे अभियान के तहत satna जिला प्रशासन का बुलडोजर शुक्रवार को शहर में बन रही एक और अवैध कॉलोनी पर चला। संयुक्त टीम ने यहां बन गए तीन पक्के मकान भी ढहा दिए और सड़क नाली उखाड़ फेंकी। शहर के कृपालपुर में नगर निगम ने एनिकट के गेट के सामने लगभग 11 एकड़ जमीन पर बनाई जा रही है अवैध कॉलोनी। शुक्रवार को प्रशासन की संयुक्त टीम ने तहस नहस कर दी। तहसीलदार बीके मिश्रा, सीएसपी महेंद्र सिंह, नगर निगम के अधीक्षण यंत्री एसके सिंह, अतिक्रमण दस्ता प्रभारी रमाकांत शुक्ला व टीआई कोलगवां डीपी सिंह ने पखवाड़े भर के अंदर ही शहर में इस किस्म की तीसरी बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया है। नेशनल हाईवे के किनारे रीवा रोड पर यह अवैध कॉलोनी चेतन दास पिता धर्मपाल के नाम से बनाई जा रही थी। इसमें चेतन दास के कई पार्टनर भी थे। इन पार्टनरों में भाजपा के पूर्व नगर अध्यक्ष मनसुख पटेल का नाम भी सुर्खियों में है। यह plotting अवैध कॉलोनी की सूची में शामिल थी, जिस पर नगर निगम ने चेतन दास वगैरह को नोटिस भी दिया था, लेकिन फिर भी यहां plotting के लिए सड़क नाली का निर्माण कर लिया गया था। प्रशासन की संयुक्त टीम ने शुक्रवार की दोपहर यहां कड़क धूप में ऑपरेशन क्लीन शुरू कर दिया। प्रशासन के बुलडोजर यहां गरजने लगे और सड़क नाली के निर्माण तहस नहस कर दिए गए। इस अवैध कॉलोनी में तीन पक्के मकान भी बन गए थे। इनमें से एक का तो दो मंजिला निर्माण पूर्ण हो चुका था। इन तीन अवैध मकानों में से दो शहर के व्यापारी विजय मोरारका के थे, जबकि एक संजय तिवारी के नाम था। नगर निगम ने इन दोनों को भी नोटिस जारी किया था। मियाद पूरी होने पर शुक्रवार को ये तीनों मकान भी ढहा दिए गए। अवैध plotting के खिलाफ प्रशासन की कार्रवाई से जमीन कारोबारियों में हड़कंप मचा है। एक पखवाड़े में यह तीसरी कार्रवाई है। पहले टिकुरिया टोला, फिर बगहा और अब कृपालपुर में बुलडोजर चला है।